नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI PAPERS में। दोस्तों, आज हम ITI electrical का question paper सॉल्व करने वाले हैं। इसमें केवल आपको राइट और रॉन्ग आंसर नहीं बताए गए हैं, हमने कोशिश करी है कि आपको बेहतर तरीके से सारे क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन दे सके।
What is the advantage of concealed wiring? Concealed wiring का क्या फायदा है? आपके ऑप्शंस हैं ए इजी टू मेंटेन, संभालने में आसान, बी प्रोटेक्शन अगेंस्ट मॉइस्चर, नमी से सुरक्षा, सी हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस, उच्च कुचालक प्रतिरोध, डी लेस वोल्टेज ड्रॉप, कम वोल्टेज पाथ। ऐसी वायरिंग जिसमें इलेक्ट्रिकल वायर को फर्श, दीवारों अथवा छतों के अंदर इंस्टॉल्ड करा जाता है, उसे हम कंसील्ड वायरिंग कहते हैं। कंसील्ड वायरिंग को अधिक सुरक्षित माना जाता है क्योंकि यह नमी और धूल से सुरक्षित रहती है। इस वायरिंग में हमें फिजिकल डैमेज होने का खतरा भी काफी कम रहता है। कंसील्ड वायरिंग में कम मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है क्योंकि इसमें धूल, नमी, गंदगी और पर्यावरणीय प्रदूषकों का प्रभाव कम होता है। इसका राइट आंसर होगा option B, protection against moisture. What is the symbol indicates? यह चिन्ह क्या दर्शाता है? आपके ऑप्शंस हैं A table fan, B ceiling fan, C exhaust fan, D bracket fan. दिए गए चित्र का इलेक्ट्रिकल सिंबल सीलिंग फैन है। आपको बाकी सारे फैन के इलेक्ट्रिकल सिंबल इस पिक्चर में मिल जाएंगे। इसका राइट आंसर होगा option B, ceiling fan. In which device the air capacitors are used? वायु संधारित्र का उपयोग किस उपकरण में किया जाता है? A radio receiver, B oscillator, C TV tuner, D loud speaker. Air capacitor या वेरिएबल कैपेसिटर का उपयोग मुख्य रूप से रेडियो रिसीवर को किसी विशेष ट्रांसमिटिंग स्टेशन पर ट्यून करने के लिए किया जाता है। जब हम दो अलग-अलग स्टेशनों को ट्यून करते हैं तो हम वास्तव में रोटर प्लेट्स को स्टेटर प्लेट्स के अंदर या बाहर ले जाकर कैपेसिटेंस को बदलते हैं। घूमने वाली शीट्स के सेट को रोटर कहा जाता है, जबकि स्थिर शीट्स के सेट को स्टेटर कहा जाता है। प्रत्येक ट्रांसमिटिंग स्टेशन के लिए रिसीवर को एक अलग फ्रीक्वेंसी पर ट्यून करने के लिए एयर कैपेसिटर का उपयोग इंडक्टर कॉइल के साथ किया जाता है। इसका सही उत्तर होगा option A radio receiver. What is the name of the drill bit? चित्र में दिखाए ड्रिल बिट का क्या नाम है? आपके ऑप्शंस हैं A flat drill bit, B taper shank bit, C straight shank bit, D countersink bit. Taper shank drill एक प्रकार की ट्विस्टेड ड्रिल है जिसमें एक शैंक होता है जिसे ड्रिल प्रेस या लेथ मशीन जैसी ड्रिलिंग मशीन में फिट करने के लिए डिजाइन किया गया है। टेपर शैंक ड्रिल में मॉर्स टेपर होता है। टेपर शैंक ड्रिल को स्लीव के माध्यम से मशीन पर फिट करा जाता है। ड्रिल स्लीव का उपयोग तब किया जाता है जब ड्रिल का टेपर शैंक मशीन स्पिंडल से छोटा होता है। टेपर शैंक ड्रिल का उपयोग आमतौर पर उन उद्योगों में किया जाता है जहां उच्च गति वाले ड्रिलिंग संचालन की आवश्यकता होती है, जैसे धातु, लकड़ी को ड्रिल करने के लिए। इसका राइट आंसर होगा option B, taper shank bit.
What is the name of the tool? दिए गए चित्र में औजार का नाम बताएं। A odd leg caliper, B divider, C outside caliper, D inside caliper. दिया गया चित्र इनसाइड कैलिपर का है। कैलिपर एक उपकरण है जिसका उपयोग किसी वस्तु के आयाम को मापने के लिए किया जाता है। आंतरिक आयामों को मापने के लिए एक इनसाइड कैलिपर का उपयोग किया जाता है। इनमें दो लेग होते हैं जिन्हें किसी कैविटी के अंदर फिट करने के लिए समायोजित किया जा सकता है। इनसाइड कैलिपर का उपयोग आमतौर पर पाइप या सिलेंडर के अंदरूनी व्यास को मापने के लिए किया जाता है। आप कैलिपर को पाइप के अंदर फिट करने के लिए समायोजित कर सकते हैं और फिर व्यास निर्धारित करने के लिए दो बिंदुओं के बीच की दूरी को माप सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा option D, inside caliper. Which relay can be operated at both AC and DC? कौन सा रिले एसी और डीसी दोनों पर संचालित किया जा सकता है? A dry reed relay, B ferrite relay, C impulse relay, D thermal relay. Impulse relay एक इलेक्ट्रिकल स्विच है जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेट द्वारा नियंत्रित किया जाता है। रिले की कॉइल वोल्टेज रेटिंग यह निर्धारित करती है कि इसका उपयोग एसी या डीसी के साथ किया जा सकता है। इसका उपयोग एसी और डीसी दोनों सर्किट में विद्युत धारा के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए किया जा सकता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। इसका राइट आंसर होगा option C.
Which material is used to make negative plates in lead acid battery? सीसा अम्ल बैटरी में ऋणात्मक प्लेट बनाने हेतु कौन सा पदार्थ प्रयोग होता है? A lead peroxide, B sponge lead, C lead dioxide, D lead sulphate. Lead acid cell एक बैटरी है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए स्पंज लेड और लेड पेरोक्साइड का उपयोग करती है। पॉजिटिव प्लेट पर सक्रिय पदार्थ लेड डायोक्साइड होता है, दूसरी ओर नकारात्मक प्लेट पर सक्रिय पदार्थ स्पंज लेड होता है। दोनों लेड को डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड के इलेक्ट्रोलाइट घोल में डुबोया जाता है। इसका राइट आंसर होगा option B. Which accessories are used to operate a portable appliance? Portable उपकरण को संचालित करने के लिए कौन से सहायक उपकरण का उपयोग किया जाता है? A outlet accessories, B controlling accessories, C holding accessories, D safety accessories. Outlet accessories का उपयोग टेबल पंखे, टीवी, इलेक्ट्रिक आयरन आदि जैसे पोर्टेबल उपकरणों की आपूर्ति के लिए किया जाता है।
आउटलेट एक्सेसरीज रेटिंग का स्टैंडर्ड 6, 16, 32 आदि वोल्ट हो सकती है। Two pin socket, three pin socket, two pin plug, three pin plug आदि इस श्रेणी में आते हैं। आउटलेट एक्सेसरीज को माउंटिंग प्रकार, पिनों की संख्या, विद्युत क्षमता और वोल्टेज के अनुसार निर्दिष्ट किया जाना चाहिए। इसका राइट आंसर होगा option number A. What is the name of cooling method in transformer? Transformer में शीतलन विधि का क्या नाम है? A oil natural water forced cooling, B oil forced air forced cooling, C oil natural cooling, D oil natural air forced cooling. Transformer की कूलिंग वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा ट्रांसफार्मर में उत्पन्न गर्मी को हटा दिया जाता है ताकि ट्रांसफार्मर सर्वोत्तम दक्षता के साथ काम कर सके। ट्रांसफार्मर में कूलिंग के तरीके हैं air natural, air blast, oil natural air natural, oil natural air forced, oil natural water forced, oil forced water forced. इसलिए दिए गए सारे ऑप्शंस ही सही है। Which is a paramagnetic substance? अनुचुंबकीय पदार्थ कौन सा है? A air, B gas, C steel, D water. Air एक अनुचुंबकीय पदार्थ है। चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में रखे जाने पर पैरामैग्नेटिक पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र की ओर कमजोर रूप से आकर्षित होते हैं। एयर के अनुचुंबकीय गुण मुख्य रूप से ऑक्सीजन अणुओं की उपस्थिति से उत्पन्न होते हैं। ऑक्सीजन अणुओं के आणविक कक्षकों में दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। जब किसी अनुचुंबकीय पदार्थ को बाहरी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, तब ऑक्सीजन अणु स्थायी चुंबक की तरह व्यवहार करते हैं और खुद को बाहरी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ही संरेखित कर लेते हैं। इसका राइट आंसर होगा option number A. Name the part marked X in the file. चित्र में दर्शाए गए एक्स से इंगित रेती के भाग का नाम बताइए। A tang, B shoulder, C edge, D heel. दर्शाए गए चित्र में एक्स को हील के नाम से जाना जाता है। हील उपकरण के उस हिस्से को संदर्भित करता है जो टैंग या हैंडल के सिरे के सबसे करीब होता है, जहां फाइल का वास्तविक भाग शुरू होता है और आमतौर पर सपाट होता है। हील उपयोगकर्ता के लिए एक संदर्भ बिंदु के रूप में कार्य करती है और यह अक्सर यह सुनिश्चित करने में भूमिका निभाती है कि उपकरण का उपयोग सही और सुरक्षित रूप से किया जाए। इसका राइट आंसर होगा option number D. What is the name of the soldering method? चित्र में दिखाए गए सोल्डरिंग विधि का नाम क्या है? A dip soldering, B soldering gun, C soldering iron, D soldering with flame. दिया गया चित्र सोल्डरिंग गन को दर्शाता है। सोल्डरिंग गन का उपयोग उन एप्लीकेशन के लिए किया जाता है जहां अधिक गर्मी की आवश्यकता होती है, क्योंकि आयरन सोल्डर कम पावर का उपयोग करते हैं। इस उपकरण का उपयोग धातु, पीसीबी सोल्डरिंग जैसे कार्य को जोड़ने के लिए किया जाता है।
सोल्डरिंग गन धातु की सतहों के बीच एक मजबूत और टिकाऊ जोड़ प्रदान करता है। इसका राइट आंसर होगा option B. What is the name of the tool? चित्र में दिए गए औजार का क्या नाम है? A combination pliers, B crimping tool, C wire stripper, D diagonal cutting pliers. दिया गया चित्र डायगोनल कटिंग प्लायर्स को दर्शाता है। डायगोनल कटिंग प्लायर्स को वायर कटर या साइड कटर के रूप में भी जाना जाता है। इसे तारों, कीलों, कटिंग वायर, केबलों और अन्य सामग्रियों को काटने के लिए डिजाइन किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option number D. What is the type of fuse? चित्र में दिए गए फ्यूज का क्या नाम है? A knife edge cartridge fuse, B ferrule contact cartridge fuse, C high rupturing capacity fuse, D diazed screw type cartridge fuse. दिया गया चित्र एचआरसी फ्यूज को दर्शाता है। इस प्रकार के फ्यूज को ओवर करंट को संभालने और संभावित ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए डिजाइन किया गया है। जब फ्यूज से गुजरने वाला करंट एक निश्चित रेटिंग से अधिक हो जाती है तो फ्यूज तार पिघल जाता है, जिससे सर्किट बाधित हो जाता है और विद्युत प्रणाली को और अधिक नुकसान होने से रोका जा सकता है। एचआरसी फ्यूजेस का उपयोग आमतौर पर आवासीय, वाणिज्यिक और औद्योगिक अनुप्रयोगों में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा option number C. Which occupational health hazard is cause for infection? कौन सा व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरा संक्रमण का कारण है? A biological hazard, B electrical hazard, C physiological hazard, D psychological hazard. जैविक संक्रमण व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरे का कारण है। जैविक खतरों के अंतर्गत बैक्टीरिया, वायरस, कवक, पौधों के कीट और संक्रमण शामिल हैं। ये खतरे विभिन्न कार्य परिवेशों जैसे स्वास्थ्य देखभाल, प्रयोगशालाओं और कृषि कार्यस्थलों में मौजूद हो सकते हैं। यह लोगों में बीमारियों का कारण बन सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा option number A. How many two way switches are required in godown wiring circuit to control four lamps? चार लैंपों को नियंत्रित करने के लिए गोदाम वायरिंग सर्किट में कितने टू वे स्विच की आवश्यकता होगी? A two, B five, C three, D चार। गोडाउन वायरिंग में चार लैंपों को नियंत्रित करने के लिए तीन टू वे स्विच की आवश्यकता होगी। सभी two way switch power supply के पैरेलल जुड़े गए हैं। न्यूट्रल सभी टू वे स्विच के ऊपरी टर्मिनल से जुड़ा है। फेज टर्मिनल सभी टू वे स्विच के निचले टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। बल्ब वन तब जलेगा जब स्विच वन नीचे की और अन्य तीन स्विच ऊपर की ओर स्थित होंगे। बल्ब दो तब जलेगा जब स्विच वन और दो नीचे और अन्य दो स्विच ऊपर और होंगे। बल्ब तीन तब जलेगा जब स्विच वन पर दो तीन नीचे और स्विच चार ऊपर और होगा। जब सभी स्विच नीचे की स्थिति में होंगे तो बल्ब चार जलेगा। इसका राइट आंसर होगा option number C. What is the effect of the parallel circuit with one branch opened?
एक शाखा खोलने पर समानांतर सर्किट का क्या प्रभाव पड़ता है? A whole circuit will not function, B voltage drop increase in open branch, C no current will flow in that branch, D current will remain same. एक समानांतर सर्किट में सभी घटक एक ही वोल्टेज स्रोत से जुड़े होते हैं। इसका मतलब है कि प्रत्येक घटक पर वोल्टेज समान होता है। पैरेलल सर्किट में प्रत्येक शाखा में करंट स्वतंत्र रूप से प्रवाहित होता है। यदि किसी सर्किट में कोई एक शाखा खुली हो तो भी करंट पैरेलल सर्किट की अन्य शाखाओं में प्रवाहित होता रहेगा। इसका राइट आंसर होगा option number C. Which material in breather to prevent moisture entering in the transformer oil? Transformer के तेल में नमी के प्रवेश को रोकने के लिए ब्रीथर में कौन सा पदार्थ होता है? A charcoal and salt mixture, B silica gel, C sodium chloride, D ammonium chloride. Silica gel breather में सबसे व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाली सामग्रियों में से एक है। सिलिका जेल नमी के स्तर को नियंत्रित करने में अत्यधिक प्रभावी है और नमी को उपकरण में प्रवेश करने से रोकता है। ये नमी सोखने पर रंग बदलता है, नीला सिलिका जेल नमी सोखने पर गुलाबी हो जाता है। इसका राइट आंसर होगा option B. Which is used as an electrolyte in lead acid battery? सीसा अम्ल सेल में विद्युत अपघट्य की तरह क्या उपयोग किया जाता है? A hydrochloric acid, B diluted sulphuric acid, C potassium hydroxide, D ammonium chloride. Lead acid cell एक बैटरी है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत शक्ति में परिवर्तित करने के लिए स्पंज लेड और लेड पेरोक्साइड का उपयोग करती है। पॉजिटिव प्लेट पर सक्रिय पदार्थ लेड डाइऑक्साइड होता है, दूसरी ओर नेगेटिव प्लेट पर सक्रिय पदार्थ स्पंज लेड होता है। दोनों लेड को डिल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड के इलेक्ट्रोलाइट घोल में डुबोया जाता है। इलेक्ट्रोलाइट का प्राथमिक कार्य विद्युत रासायनिक प्रतिक्रियाओं को शुरू करना है जो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। इसका राइट आंसर होगा option B. What is the name of the hammer? चित्र में दिखाए गए हथौड़े का नाम क्या है? A cross peen hammer, B straight peen hammer, C ball peen hammer, D claw hammer. दर्शाया गया चित्र क्लॉ हैमर का है। इसका मुख्य उपयोग कीलों को ठोकना और निकालना है। हालांकि आप इस बहुमुखी उपकरण का उपयोग अन्य उद्देश्यों के लिए भी कर सकते हैं, जैसे दीवार में छेद करना या पतली धातु को सीधा करना। इसका राइट आंसर होगा option number D. Which part marked as X in the underground cable? Underground cable में किस भाग को एक्स के रूप में चिह्नित किया गया है? A bedding, B paper insulation, C armouring, D lead sheath.
दर्शाया गए चित्र में बेडिंग को चिन्हित किया गया है। बेडिंग केबलों के लिए भविष्य में आसान रखरखाव की सुविधा के साथ यांत्रिक सुरक्षा और थर्मल इंसुलेशन प्रदान करता है। यह धातु आवरण को जंग से और कवच के कारण यांत्रिक चोट से भी बचाता है। उचित बेडिंग भूमिगत केबल सिस्टम की दीर्घकालिक विश्वसनीयता को सुनिश्चित करता है। इसका राइट आंसर होगा option number A. What is the full form of BIS? BIS का पूर्ण रूप क्या है? A Bureau of International Standard, B Bureau of Indian Standard, C Board of Indian Standard, D Board of International Standard. BIS का पूर्ण रूप ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स है। यह भारत में बनी चीजों के लिए एक गुणवत्ता जांच करता है। वे सुनिश्चित करते हैं कि खिलौने, भोजन और इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे उत्पाद सुरक्षित और उपयोग में अच्छे हों। बीआईएस ऐसे मानक तय करता है जिनका पालन कंपनियों को यह सुनिश्चित करने के लिए करना चाहिए कि उनके उत्पाद उच्च गुणवत्ता वाले हैं और इससे लोगों को कोई नुकसान नहीं होगा। इसका राइट आंसर होगा option B. What is the unit of magnetomotive force? चुंबकीय वाहक बल की क्या इकाई है? A ampere volt, B ampere turn, C ampere watt, D ampere per volt. What is the unit of magnetomotive force? चुंबकीय वाहक बल की क्या इकाई है? A ampere volt, B ampere turn, C ampere watt, D ampere per volt. इसका राइट आंसर होगा option B. What is the name of the wire joint? चित्र में दिखाए गए तार के जोड़ का क्या नाम है? A aerial tap joint, B duplex cross tap joint, C knotted tap joint, D double cross tap joint. चित्र में दिखाए गए तार के जोड़ का नाम नॉटेड टैप जॉइंट है। विद्युत तारों में नॉटेड टैप का उपयोग तब किया जाता है जब जुड़ा हुआ तार पर भारी यांत्रिक तनाव होता है। इसका उपयोग ब्रांच वायर को मुख्य चालक से जोड़ने के लिए किया जाता है। इस प्रकार के जोड़एच का उपयोग ओवरहेड वितरण लाइनों में किया जाता है, जहां सर्विस कनेक्शन के लिए विद्युत ऊर्जा की टैपिंग की जाती है। इसका राइट आंसर होगा option number A. What is the name of the lightning reflector? चित्र में दिखाए गए प्रकाश परावर्तक का क्या नाम है? A parabolic type, B mirror type, C dispersive type, D soft light type. चित्र में दिखाए गए प्रकाश परावर्तक का नाम पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है। पैराबोलिक रिफ्लेक्टर एक कॉनकेव मिरर है जिसकी सतह का उपयोग ऊर्जा संचारित करने के साथ-साथ ऊर्जा एकत्र करने के लिए किया जाता है। इनका उपयोग ऊर्जा को एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तक ले जाने के लिए भी किया जाता है, जैसे अर्थ स्टेशन एंटीना में। इसका राइट आंसर होगा option number A. Which is the physical hazard? निम्न में से भौतिक हानि क्या है? A lift load, B cleaning chemical, C fires, D corrosive.
भौतिक हानि पर्यावरण में मौजूद ऐसे कारक या स्थितियां हैं जो आपके स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकते हैं। भौतिक खतरों में आग, विस्फोट, संपीड़ित गैसें, उच्च वैक्यूम और विद्युत खतरे शामिल हैं। इसका राइट आंसर होगा option number C. Which wire joint is found in the junction box? Junction box में कौन सा वायर जॉइंट पाया जाता है? A rat tail joint, B aerial tap joint, C married joint, D plain tap joint. Junction box में राइट टेल जोड़ पाया जाता है। राइट टेल जोड़ दोनों सिरों को एक दिशा में फैलाकर और उन्हें एक साथ मोड़कर बनाया जाता है। यह जोड़ उन हिस्सों के लिए उपयुक्त होते हैं जहां चालक पर कोई यांत्रिक प्रतिबल नहीं होता। इसका राइट आंसर होगा option number A. What is the size of neutral conductor compared to phase conductor? Phase conductor की तुलना में न्यूट्रल कंडक्टर का आकार क्या है? A half size of phase conductor, B same size of phase conductor, C one fourth size of phase conductor, D one third size of phase conductor. Three phase system में न्यूट्रल वायर का आकार फेज वायर की तुलना में आधा होता है। बैलेंस्ड थ्री फेज सिस्टम में न्यूट्रल वायर में total current R Y B phase का फेजर सम होता है। इसका मतलब हुआ न्यूट्रल वायर में करंट का मान लगभग शून्य होता है। जितना कम करंट होगा हमें उतने ही पतली वायर की जरूरत होगी। आर्थिक परिप्रेक्ष्य में कम न्यूट्रल कंडक्टर का उपयोग करने से वायरिंग की कुल लागत कम हो जाती है। इसका राइट आंसर होगा option number A. Which error if the energy meter disc rotating continuously on no load? यदि ऊर्जा मीटर डिस्क बिना लोड के लगातार घूमती है तो उसमें कौन सी त्रुटि होगी? A friction error, B phase error, C creeping error, D speed error. ऊर्जा मीटर में क्रीपिंग एक ऐसी स्थिति है जब ऊर्जा मीटर की एल्यूमिनियम डिस्क तब भी घूमती रहती है जब उसके करंट कॉइल में कोई करंट प्रवाहित नहीं होता है। यह कई कारणों से हो सकता है, जैसे घर्षण, कंपन, स्ट्रे इफेक्ट आदि। डिस्क पर एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत दो छेद प्रदान करके क्रीपिंग को रोका जा सकता है। जब एक छिद्र शंट चुंबक के ध्रुवों में से एक के नीचे आएगा तो डिस्क रुक जाएगी। इसका राइट आंसर होगा option number C. Which part is losing electron during electrolysis? Electrolysis के दौरान कौन सा भाग इलेक्ट्रॉन खो रहा है? A electrolyte, B separator, C anode, D cathode. Electrolysis प्रक्रिया में इलेक्ट्रोलाइट में डीसी करंट प्रवाहित करके आयनिक यौगिकों को उनके तत्वों में विघटित करा जाता है। इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान एनोड इलेक्ट्रॉन खोता है, जिसे ऑक्सीडेशन कहा जाता है। वहीं दूसरी ओर कैथोड इलेक्ट्रॉन प्राप्त करता है, जिसे हम रिडक्शन कहते हैं। इसका राइट आंसर होगा option number C. In which place the tree system of wiring is most suitable? Wiring का ट्री सिस्टम किस स्थान पर सबसे उपयुक्त है? A godown wiring, B multi storied building, C industrial wiring, D domestic wiring.
ट्री वायरिंग विधि प्रणाली में एक पेड़ की तरह कई शाखाएं मुख्य लाइन से निकाली जाती हैं। प्रत्येक शाखा एक अलग सर्किट के रूप में काम करती है। ट्री सिस्टम वायरिंग में विभिन्न विद्युत धारा क्षमताओं के लिए विभिन्न आकार के प्लग और सॉकेट की आवश्यकता होती है। इस विधि को मुख्य वितरण विधि के रूप में भी जाना जाता है और यह बहुमंजिला इमारतों के लिए उपयुक्त है। इसका राइट आंसर होगा option B. What type of electrical accessory is ceiling rose? Ceiling rose किस प्रकार का विद्युत सहायक उपकरण है? A general accessories, B holding accessories, C safety accessories, D outlet accessories. Ceiling rose एक आउटलेट एक्सेसरीज है जिसका उपयोग छत में बिजली के आउटलेट को छुपाने और सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है। यह आउटलेट के लिए एक सजावटी कवर प्रदान करता है। यह सर्किट में विभिन्न स्थानों पर तारों को के लिए जंक्शन बिंदु के रूप में भी कार्य करता है। इसका राइट आंसर होगा option number D. What is the reciprocal of inductance in AC parallel circuit? AC समानांतर परिपथ में प्रेरकत्व का पारस्परिक क्या है? A reactance, B susceptance, C conductance, D admittance. प्रेरकत्व के पारस्परिक को ससेप्टेंस कहते हैं। ससेप्टेंस यह मापती है कि प्रत्यावर्ती धारा किसी कैपेसिटेंस या इंडक्टेंस से कितनी आसानी से गुजर सकती है। ससेप्टेंस चुंबकीय क्षेत्र की ताकत के सीधे आनुपातिक और कंडक्टर के प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इसका राइट आंसर होगा option B. Why damping force is required in a moving coil instrument? चल कुंडली उपकरण में डैम्पिंग बल क्यों आवश्यक है? A helps the deflecting force to act fast, B control the needle without oscillations, C brings the needle to its zero position, D makes the needle movement faster. किसी मूविंग कॉइल उपकरण में ऑसिलेशन को कम करने और रीडिंग को स्थिर करने के लिए डैम्पिंग फोर्स की आवश्यकता होती है। ऑसिलेशन के कारण मीटर रीडिंग लेते वक्त त्रुटियां हो सकती हैं। डैम्पिंग फोर्स लगाकर कॉइल को धीमी गति से ऑसिलेट कराया जा सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप अधिक स्थिर रीडिंग प्राप्त होती है। इसका राइट आंसर होगा option B. What is the name of the wiring? चित्र में दिखाई गई वायरिंग का नाम क्या है? A staircase wiring, B hostel wiring, C godown wiring, D tunnel wiring. चित्र में दिखाई वायरिंग स्टेयरकेस वायरिंग है। स्टेयरकेस वायरिंग दो अलग अलग स्थितियों से लोड को नियंत्रित करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला कनेक्शन है। एक स्विच सीढ़ी के ऊपर और दूसरा स्विच सीढ़ी के नीचे दिया जाता है। बल्ब को किसी भी स्विच से चालू और बंद किया जा सकता है। इसका उपयोग औद्योगिक क्षेत्र में विद्युत उपकरणों को आसानी से नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा option number A. What is the name of the conduit accessory? चित्र में दिखाई गई कॉन्डुइट सामग्री का क्या नाम है? A solid elbow, B solid bend, C inspection elbow, D inspection bend.
चित्र में दिखाई गई सामग्री कॉन्डुइट इंस्पेक्शन एल्बो है। कॉन्डुइट एल्बो का उपयोग आमतौर पर तब किया जाता है जब आपको तार फिटिंग के दौरान मोड़ बनाने की आवश्यकता होती है। इस फिटिंग में एक हटाने योग्य ढक्कन या कवर होता है जो दो या दो से अधिक छोटे स्क्रू द्वारा फिट करा जाता है। इंस्पेक्शन एल्बो को स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य है कि हम मौजूदा केबलों को हटा या अतिरिक्त केबल जोड़ सके। इसका राइट आंसर होगा option number C. What is the name of meter? चित्र में दिखाए अनुसार मीटर का नाम क्या है? A AC multi range voltmeter, B DC multi range voltmeter, C AC multi range ammeter, D AC power meter. चित्र में दिखाया गया उपकरण मल्टी रेंज डीसी वोल्टमीटर है। डीसी वोल्टमीटर एक मापने वाला उपकरण है जिसका उपयोग विद्युत सर्किट के किन्हीं दो बिंदुओं पर डीसी वोल्टेज को मापने के लिए किया जाता है। इसे मल्टी रेंज कहा जाता है क्योंकि यह कई अलग-अलग श्रेणियों में वोल्टेज को माप सकता है। डीसी मल्टी रेंज वोल्टमीटर को उनकी निर्दिष्ट सीमा के भीतर सटीक वोल्टेज माप प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option B. What is the name of transformer? चित्र में दिखाए अनुसार ट्रांसफार्मर का नाम क्या है? A core type transformer, B audio frequency transformer, C auto transformer, D shell type transformer. दिखाया गया उपकरण single phase core type transformer है। इस ट्रांसफार्मर के चुंबकीय सर्किट में दो ऊर्ध्वाधर खंड होते हैं जिन्हें लिम्स कहा जाता है और दो क्षैतिज खंड होते हैं जिन्हें यॉक कहा जाता है। कोर ट्रांसफार्मर में लिम्ब सेक्शन पर संकेंद्रित वाइंडिंग या सिलिंड्रिकल वाइंडिंग होती है। कोर ट्रांसफार्मर में अक्सर बेहतर प्राकृतिक शीतलन विशेषताएं होती हैं क्योंकि वाइंडिंग बाहरी हवा के संपर्क में होती है, जिससे गर्मी अधिक प्रभावी ढंग से नष्ट हो जाती है। इस ट्रांसफार्मर का उपयोग उच्च वोल्टेज और उच्च शक्ति ट्रांसफार्मर के रूप में किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आगे भी ऐसी वीडियो डालते रहेंगे।